वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑनलाइन एग्जाम प्रिपरेशन पर which is the part of study for civil services. दोस्तों ज्योग्राफी के दो तीन छोटे छोटे से टॉपिक हैं जो कि आपके आर ओ या ए आर ओ एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आज हम इनको कवर करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं नदी जोड़ो परियोजनाओं की लंबाई और क्षमता। लास्ट वीडियो में हमने देखा था बहुउद्देशीय परियोजनाएं देखी थी अलग-अलग राज्यों की, तो कुछ नदी जोड़ो परियोजनाएं भी हैं जिनकी लंबाई और क्षमता आप यहाँ पर देख लीजिए। जैसे कृष्णा पेन्नार परियोजना है, ये इसकी लंबाई है 587.2 और यहाँ पर लगभग दूसरे तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा तो महानदी और गोदावरी की हो जाएगी। तो ये ऐसे क्रम में भी पूछे जा सकते हैं कि सबसे ज़्यादा लंबाई किस परियोजना की है, तो इस प्रकार से जैसे महानदी गोदावरी इस प्रकार से छांट भी सकते हैं आप। और दूसरा ये कृष्णा पेन्नार हो जाएगा दूसरे नंबर पर, 42.5 इसकी क्षमता हो जाएगी। और ये क्षमता के आधार पर भी पूछा जा सकता है, सबसे ज़्यादा क्षमता इसकी है 500 दी गई है। पंबा अंच, पंबा अंचका व्हील बाई परियोजना, ये फाइव फिफ्टी पॉइंट सेवन इसकी लंबाई है। अब यहाँ पर लंबाई के आधार पर प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आर ओ आर ओ क्या है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन पूछता है। और दूसरी चीज़ आपका जो पैटर्न है काफ़ी टफ होता है, दो तीन जो फैक्ट वाले प्रश्न है वो पूछे जाते हैं। तो कृष्णा पेनार 587.2 हो जाएगी, 42.5 इसकी क्षमता है। गोदावरी कृष्णा 299 मतलब लगभग 300 के करीब इसकी लंबाई है, 70 इसकी क्षमता हो जाएगी। पार्वती काली सिंध चंबल ये 243.7 है। और नागार्जुन सागर सोमशिला 393 है। केन बेतवा को याद कर लें, ये काफ़ी चर्चा में रही केन बेतवा, तो ये इसकी हो जाएगी 231.5। और श्रीशैलम पेन्नार 203.6, दमन गंगा पिंजाल 42.5, कावेरी वैगई गुंडार 255। तो ये लगभग आसपास ही है, 255, 231, 243, 299, इन चारों को थोड़ा क्रम में लगा लें। इसके बाद पोलावरम विजयवाड़ा ये 174 की हो जाएगी और महानदी गोदावरी सबसे ज़्यादा है 827.7 हो जाएगी। पार तापी नर्मदा ये 395 है। और पंबा अंचका व्हील बाई पर अभी देख ही लिया आपने, यहाँ 85 है। तो लगभग इनकी लंबाई थोड़ा थोड़ा सा याद रख लें मोटे मोटे तौर पर, तो आपसे अगर आ गया प्रश्न तो एलिमिनेट करके आराम से निकाल लेंगे। इसके बाद अगला टॉपिक है भारत के प्रमुख औद्योगिक प्रदेश और महत्वपूर्ण औद्योगिक केंद्र। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। जैसे छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश है तो इसमें कौन-कौन से औद्योगिक केंद्र आते हैं, इसके अंतर्गत आते हैं रांची, धनबाद, चाईबासा, सिंदरी, हजारीबाग, जमशेदपुर, बोकारो, राउरकेला, दुर्गापुर, आसनसोल और, और आ जाएगा डालमिया नगर। ये सारे छोटा नागपुर प्रदेश के अंतर्गत आते हैं औद्योगिक, सारे औद्योगिक केंद्र ही हैं और ये इस प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। याद रखना है लगभग छत्तीसगढ़ झारखंड वाला जो क्षेत्र है वो इसके अंतर्गत आएगा। तो रांची, धनबाद, चाईबासा, सिंदरी, हजारीबाग, जमशेदपुर, बोकारो, राउरकेला, दुर्गापुर, आसनसोल और डालमिया नगर। अब ये टॉपिक आपको दो तीन प्रकार से पढ़ाया जाएगा। एक आपको मिलेंगे खनन क्षेत्र भी मिलेंगे जिसमें अलग अलग अयस्क के कि कौन से, ये जैसे धनबाद की खान है रांची, तो कहाँ पर किस चीज़ का कौन सा बोकारो किसका संयंत्र है, इस तरीके से। तो एक ही टॉपिक को कई तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए आपको स्पेसिफिक करके अलग-अलग श्रेणी से पढ़ा, अलग-अलग तरीके से, जैसे यहाँ औद्योगिक केंद्र पर पूछ लिया, उसका भौगोलिक क्षेत्र पूछ लिया कि किस क्षेत्र का है, ऐसे भी पूछा जा सकता है, और ये किस चीज़ का है ये भी पूछा जा सकता है, तो उसको भी आपको कराया जाएगा। अब यहाँ पर अगला देखिए कोलकाता हुगली औद्योगिक प्रदेश, इसके अंतर्गत कौन कौन से आएंगे? कोलकाता है कहाँ? पश्चिम बंगाल, तो पश्चिम बंगाल का क्षेत्र हो गया। कोलकाता आएगा, हावड़ा औद्योगिक केंद्र, हल्दिया, श्री रामपुर, रिशरा, रिशरा कई बार एग्जाम में पूछा है, हल्दिया भी पूछा है, शिवपुर, नोहाटी, गुरीह, काकीनारा पूछ चुके हैं एग्जाम में, श्यामनगर, टीटागढ़ ये भी पूछ चुके हैं एग्जाम में, सोदेपुर, बजबज, बिड़ला नगर, बांसबेरिया, बेल घेरिया, त्रिवेणी, हुगली और बेलूर, तो ये सारे औद्योगिक केंद्र हैं। इसके बाद है अहमदाबाद, बड़ोदरा और सूरत औद्योगिक प्रदेश। यहाँ पर कौन होंगे? ये गुजरात में आ जाएगा, गुजरात राज्य में। तो अहमदाबाद, बड़ोदरा, भरूच, कोयली, आनंद, ये कोयली खान अभी कुछ टाइम पहले एग्जाम में पूछी गई थी, आनंद, खेरा, सुरेंद्र नगर, राजकोट, सूरत, वलसाड़ और जामनगर। अब प्रश्न ऐसे पूछा जाता है कोयली कहाँ पर है, कोयली औद्योगिक केंद्र किस राज्य में अवस्थित है। तो आप यहाँ से अगर आपको पता है अहमदाबाद, बड़ोदरा, सूरत वाले क्षेत्र में आता है तो आप समझ जाएंगे कि भाई अहमदाबाद कहाँ है, गुजरात में है, सूरत कहाँ है, गुजरात में है। आराम से आप इसको एलिमिनेट करके निकाल पाएंगे उत्तर। अगला दिया गया मुंबई, पुणे, कोल्हापुर औद्योगिक प्रदेश, ये कहाँ कहाँ पर है? इसके मुंबई में है, कोलाबा है, कल्याण है, थाने है, थाने मुंबई, ट्राम्बे कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ये सब मुंबई के क्षेत्र में आएंगे। पुणे, पिंपरी, पिंपरी एग्जाम में हो सकता है पूछ लें। नासिक इंपॉर्टेंट है, ये अलग स्टेट पीसीएस में पूछे गए हैं, हर स्टेट पीसीएस घुमा फिरा के एक ही दो प्रश्नों को ऐसे उठा लेता है, पूछ लेता है। मनमाड हो गया, सोलापुर हो गया, कोल्हापुर हो गया, अहमदनगर, सतारा और सांगली, ये सब इसके अंतर्गत आएंगे। सांगली भी इंपॉर्टेंट है, पिंपरी, सांगली याद रखें, हो सकता है पूछ लें एग्जाम में। अगला दिया गया दिल्ली एवं उसके आसपास का प्रदेश, इसके अंतर्गत कौन से आएंगे? दिल्ली और इसके आसपास गुरुग्राम हो गया, दिल्ली हो गया, गुरुग्राम हरियाणा का पार्ट है लेकिन इस क्षेत्र के अंतर्गत ही आता है। दिल्ली हो गया, शाहदरा हो गया, मेरठ, मोदीनगर, गाजियाबाद, अम्बाला, गाजियाबाद जैसे यूपी का हो गया, मथुरा यूपी में आएगा, आगरा यूपी में आएगा, लेकिन ये सब दिल्ली और उसके आसपास के औद्योगिक क्षेत्र कहलाते हैं।
बेंगलुरु, चेन्नई, कोयम्बटूर का औद्योगिक प्रदेश, इसमें कौन कौन से आए जाएंगे? बेंगलुरु, कोयम्बटूर, चेन्नई और सलेम और मदुरई। अब मदुरई, चेन्नई ये सब हो गए तमिलनाडु के, बंगलुरु और ये हो गया आपका कर्नाटक का, बंगलुरु, बेंगलुरु या कहाँ की राजधानी है? कर्नाटक की है। और चेन्नई तमिलनाडु में हो जाएगा, मदुरई तमिलनाडु में हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा अलग अलग, मतलब एक पूरा एरिया दे दिया, लेकिन फिर भी आपको नाम से पता होना चाहिए कि कौन सा कहाँ पर है, किस राज्य में है। अगला दिया गया कोल्लम तिरुवनंतपुरम औद्योगिक प्रदेश। कोल्लम तिरुवनंतपुरम, अलवई है यहाँ, कोच्चि है, अलपुझा है और पुना पुनालुर है। अब ये आपके केरल वाले क्षेत्र हो गया, केरल और उसके आसपास का क्षेत्र। तो यहाँ पर ये केरल और उसके आसपास के क्षेत्र में कोच्चि कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसके बाद अगला टॉपिक है पंचवर्षीय योजनाओं में उद्योग क्षेत्र की वृद्धि दर। इसको भी एक जल्दी से देख लीजिए कि कौन सी पंचवर्षीय योजनाओं में अभी तक बारह पंचवर्षीय योजनाएं हुई हैं, फिर तो इसको खत्म कर दिया, नीति आयोग ले आए, नीति आयोग एक एक साल की, तीन तीन साल की, ऐसे पंद्रह पंद्रह साल की प्लानिंग कमीशन है कुल मिला के, तो प्लानिंग करते हैं और पंचवर्षीय योजनाएं खत्म हो चुकी हैं। लेकिन फिर भी स्टिल पंचवर्षीय योजनाओं से प्रश्न एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, ये टॉपिक एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जो कि एक हिसाब से कहें कि हमारी जो व्यवस्था है, हमारी जो व्यवस्था है, इसमें पंचवर्षीय योजनाओं में कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछ लेते हैं। योजनाएं हैं जो शुरू की गई थी, अभी भी स्टिल चल रही हैं वो योजनाएं, उनका नाम परिवर्तित करके उनको चला रहे हैं, मनरेगा वगैरह है, तो इसी समय शुरू की गई थी और अभी भी पूछी जाती है। तो इनको ध्यान से पढ़ना है। और इनकी अलग अलग, जैसे कि अब जैसे यहाँ पर आप पढ़ लेंगे कि उद्योग के क्षेत्र में वृद्धि कब कब की, कौन सी पंचवर्षीय योजना में कितनी हुई, फिर आप पढ़ेंगे कुल वृद्धि दर कहाँ पर, जब पंचवर्षीय योजना को टॉपिक पढ़ेंगे तो उसमें पढ़ेंगे कुल वृद्धि दर कब हुई, कितनी हुई, किस पंचवर्षीय योजना में, उससे भी प्रश्न पूछा जाता है। अभी यहाँ पर इसको देखते हैं, पहली पंचवर्षीय योजना में 5.54 वृद्धि दर प्रतिशत में है, ये 5.5 प्रतिशत आपकी दर्ज की गई थी। इसके बाद है दूसरी योजना में 5.59 परसेंट रही, तीसरी योजना में 6.28 परसेंट हो गई, यहाँ पर बढ़ गई। अब तीसरी तीन वार्षिक, तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद क्या आ गया, तीन वार्षिक योजनाएं चली एक एक साल के लिए, इसमें कम हो गई थी 1.42 परसेंट हो गई। फिर चौथी में बढ़ गई 4.9 हुई। इसके बाद वापस हमने जो यहाँ पर थे तीसरे में छोड़ा था उसी के लगभग आ गए पाँचवीं में, तो ये सिक्स पॉइंट डबल फाइव याद रखें, पाँचवीं का पूछा भी जाता है। इसके बाद छठी पंचवर्षीय योजना है फाइव पॉइंट थ्री टू, सातवीं पंचवर्षीय योजना में सिक्स डबल सेवन हो गई और दो वार्षिक योजना ही सातवीं पंचवर्षीय योजना के बाद फिर यहाँ पर डाउन हो गई। फिर उद्योग में वृद्धि हुई आठवीं पंचवर्षीय योजना में सेवन पॉइंट फाइव एट यहाँ पर रही। इसके बाद फिर डाउन हो गई नवीं में, फिर दसवीं में बढ़ गई nine point one seven percent उद्योग में वृद्धि हुई। फिर ग्यारहवीं में फिर कम हो गई, लक्ष्य हमने आठ दशमलव पाँच का रखा था, सात दशमलव चार प्राप्त हुई। अब आपको दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, ग्यारहवीं बारहवीं तो अच्छे से याद रखना है, परसेंटेज भी याद रखने हैं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में नौ लक्ष्य रखा गया था और अंतिम मसौदे के अनुसार हमने इसको प्राप्त भी कर लिया। तो यहाँ पर बारहवीं पंचवर्षीय योजना में नौ और सबसे ज़्यादा यहाँ पर रही दसवीं पंचवर्षीय योजना में। अगर पूछे सबसे ज़्यादा उद्योग में वृद्धि कब दर्ज की गई तो दसवीं पंचवर्षीय योजना हो जाएगी नाइन पॉइंट वन सेवन, ठीक है।
तो यहाँ पर हमने दो तीन टॉपिक देख लिए जो कि आपके एक हिसाब से ज्योग्राफी के ही टॉपिक हैं और एग्जाम में पूछे जाते हैं। आई होप जानकारी अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मोर अपडेट के लिए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, सारी अपडेट नोटिफिकेशन सब वहीं पर मिलते हैं। इसके अलावा study For Civil Services के पेड बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर स्क्रीन पर तीन तीन नंबर दिए गए, इनमें से किसी पर भी कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, या फिर आपको कंप्लीट डिटेल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से जाकर आप स्टेप बाय स्टेप जो दिए गए हैं उनको फॉलो कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। Thank you so much.